Welcome to Kisan machine. तो स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में आपके अपने चैनल Kisan Machine में।
में।
दोस्तों अगर आप इससे पहले वाला वीडियो पार्ट वन देखना चाहते हैं तो इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया हूं। लिंक पे क्लिक करके आप पार्ट वन वीडियो देख सकते हैं। पार्ट वन वीडियो देखना आपको बहुत ही जरूरी है। पार्ट वन वीडियो में मैंने बताया है कि आपका मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम क्यों होता है, क्या क्या खराब हो सकता है जिसकी वजह से आपका मशीन स्टार्ट नहीं होता है। तो पार्ट वन वीडियो देखना आप ना भूले, पहले पार्ट वन वीडियो देखें, उसके बाद ये पार्ट टू वीडियो देखें। जैसा कि आपने देखा इस मशीन का जो रिकॉइल स्टार्टर है वो वर्क कर रहा है। ये देखिए आपके मशीन का स्टार्टर में अगर ये साइड में आपको घिसा हुआ लग रहा है या डैमेज लग रहा है तो आप इसे चेंज कीजिए, नहीं तो आपका जो स्टार्टर है वो अच्छे से वर्क नहीं करेगा और आपका मशीन स्टार्ट नहीं होगा। दोस्तों अगर आपके मशीन का रिकॉइल स्टार्टर डैमेज है और वो अच्छे से वर्क नहीं कर रहा है तो आपके मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम भी आ सकता है। फ्लाईव्हील को भी चेक करना बहुत ही ज़रूरी है। आप इस तरह से फ्लाईव्हील को चेक कर ले, इस मशीन का जो फ्लाईव्हील है वो बिल्कुल सही है। दोस्तों अभी तक आपने Kisan Machine चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें, ऑल वाले ऑप्शन पे क्लिक करके नोटिफिकेशन ऑन कर ले ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। ये देखिए पिस्टन का जो रिंग था वो टूट कर यहाँ पर अटका हुआ था, तो जैसा कि आप देख सकते हैं पिस्टन का जो रिंग है वो टूट गया है। पार्ट वन वीडियो में मैंने आपको दिखाया था। फ्लाईव्हील को घुमाकर आप इस तरह से चेक कर लीजिए। ये देखिए फ्लाईव्हील जो है इस मशीन का बिल्कुल सही है। फ्लाईव्हील को आप घुमा घुमा कर चेक कर लीजिए। अगर आपके मशीन का फ्लाईव्हील डैमेज लग रहा है तो आप उसे चेंज कीजिए। अगर ये डैमेज रहेगा तो करंट सही नहीं आएगा, इसके कारण से आपका मशीन स्टार्ट नहीं होगा। पिस्टन को बाहर निकालने के लिए हमें पिस्टन लॉक निकालना पड़ता है, तो प्लास लेकर आप इस तरह से पिस्टन लॉक को एक साइड से निकाल लें। मशीन को इस तरह से घुमाकर दूसरे साइड में पिस्टन लॉक लगा हुआ है, दूसरे साइड का भी पिस्टन लॉक आप इस तरह से प्लास लेकर निकाल लें। पिस्टन में दोनों साइड से अगर आपने लॉक को निकाल दिया है तो यहाँ पर आपको क्या करना है, एक एलेंकी लेना है और प्लास लेकर इस तरह से पिस्टन पिन को ठोकना है। पिस्टन पिन को जब ठोकेंगे तो पिस्टन बाहर आ जाएगा। चलिए अब मैं आपको पिस्टन दिखाता हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हैं पिस्टन आपको टूटा हुआ दिख रहा है, पिस्टन टूट गया है, रिंग भी टूट गया है। पार्ट वन वीडियो में मैंने बहुत डिटेल में बताया है कि क्यों टूटता है आपका पिस्टन, क्या रीजन हो सकता है। अगर आपने पार्ट वन वीडियो नहीं देखा है तो पहले आप पार्ट वन वीडियो देखिए, उसके बाद ये पार्ट टू वीडियो देखिए। पार्ट वन वीडियो का लिंक इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में डाल दिया हूँ, लिंक पे क्लिक करके आप पार्ट वन वीडियो देख सकते हैं। प्लेलिस्ट भी बना हुआ है चेनसो रिपेयरिंग करके, प्लेलिस्ट को खोलकर पार्ट वन वीडियो देख सकते हैं। जब मैं पिस्टन को बाहर निकाल रहा था तो राउंड रिंग क्रैंक के अंदर चला गया था, तो ऐसे में आप मशीन को उल्टा करके राउंड रिंग निकाल सकते हैं। दोस्तों फ्लाईव्हील को घुमाकर आप अच्छी तरह से चेक कर लीजिए, फ्लाईव्हील जो है वो बिल्कुल फ्री घूमना चाहिए। अगर आपके मशीन का फ्लाईव्हील फ्री नहीं घूम रहा है इस तरह से फ्लाईव्हील को हाथ से घुमाने में जाम घूम रहा है तो आप क्या करें, क्रैंक में लगा हुआ बैरिंग, बॉडी में जो दो बैरिंग लगा हुआ है उसे आप चेक कर लीजिए। अगर वो डैमेज लग रहा है तो आप उसे चेंज कीजिए। क्रैंक को भी आप ऊपर नीचे करके इस तरह से चेक कर लीजिए। अगर आपको क्रैंक ढक लग रहा है या प्ले लग रहा है तो आप इसे चेंज कीजिए। ये देखिए दोस्तों, साइड से इस तरह से, ये देखिए साइड से इस तरह से प्ले रहेगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्रैंक को आप ऊपर नीचे करते हैं, अगर ऐसे में आपका क्रैंक प्ले होता है तो आप उसे चेंज कीजिए। को एलेंकी से दिखा रहा हूँ, अंदर में दो बैरिंग लगा हुआ रहता है, एक ये साइड में होता है, एक वो साइड में होता है। दोनों को आप चेक कर लीजिए, अगर आपको डैमेज लग रहा है तो चेंज कीजिए उसे। पूरा बॉडी खोलकर कैसे चेंज करना है, क्रैंक को कैसे लगाना है, क्रैंक बैरिंग कैसे लगाना है, इस पर भी मैंने वीडियो बनाया है, आप चाहें तो उस वीडियो को देख सकते हैं। ये देखिए हमारे पास है ट्वेंटी डब्ल्यू फोर्टी ऑयल। तो इस ऑयल को हम थोड़ा ढक्कन में निकालेंगे, कैप में निकाल कर ऑयल को हम क्रैंक में लगाएंगे। तो चलिए अब मैं आपको बताऊंगा सिलेंडर असेंबली को किस तरह से फिट करना है। ये देखिए सिलेंडर असेंबली हमारे पास कंप्लीट है। ये देखिए दो रिंग लगा हुआ होता है पिस्टन में, जैसा कि आप देख सकते हैं दो रिंग इसके साथ में आपको मिलता है सिलेंडर असेंबली के साथ में। ये देखिए रिंग को आप जब भी लगाइएगा इस तरह से लगाइएगा, घाट जो है वो नीचे की तरफ रहेगा। ये देखिए उल्टा हो गया और ये देखिए सीधा हो गया। अभी रिंग बिल्कुल सीधा है। इसी तरह से आपको रिंग लगाना है पिस्टन में। तो चलिए और भी हम देखते हैं क्या क्या हमको मिला है सिलेंडर असेंबली में। तो और भी पैकेट यहाँ पर आपको मिल जाता है सिलेंडर असेंबली में, तो इसे भी हम निकाल कर चेक करेंगे क्या क्या है इसके अंदर में। तो यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हैं, ये देखिए पिस्टन लॉक है। पिस्टन लॉक को आप पैकेट फाड़कर इस तरह से बाहर निकाल लीजिए। दो पीस आपको पिस्टन लॉक इसमें मिलेगा साथ में। इसके साथ में ही दोस्तों आपको मिल जाता है बैरिंग। तो ये देखिए ये है बैरिंग, क्रैंक बैरिंग। दो राउंड रिंग भी आपको मिलेगा। ये देखिए राउंड रिंग है, ये दोनों बैरिंग में साइड साइड से लगता है। चार बोल्ट भी मिलेगा आपको सिलेंडर के लिए, सिलेंडर को टाइट करने के लिए। पिस्टन पिन को भी बाहर निकाल लिया है पैकेट से। ये देखिए ये है पिस्टन पिन। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ पिस्टन और सिलेंडर। तो पिस्टन को आप देख सकते हैं, ये देखिए न्यू पिस्टन आपको कैसा दिख रहा है, पूरा प्लेन दिख रहा है ना। जब ये डैमेज हो जाता है तो इसमें पूरा स्क्रैच हो जाता है, टूट जाता है, है ना। दोस्तों रिंग पिस्टन को आपको सही रखना है तो पेट्रोल में टूटी ऑयल डालना बहुत ही ज़रूरी है। एक लीटर पेट्रोल में चालीस एम एल टूटी ऑयल आपको डालना है और अगर आप हाफ लीटर पेट्रोल डाल रहे हैं तो बीस एम एल टूटी ऑयल डालना है। टूटी ऑयल अगर आप सही मात्रा में डालेंगे तो आपके मशीन का सिलेंडर असेंबली डैमेज नहीं होगा। ये देखिए सिलेंडर में अंदर की तरफ देख सकते हैं बिल्कुल प्लेन दिख रहा है आपको। और जब ये सिलेंडर असेंबली डैमेज हो जाता है तो इसके अंदर में आपको स्क्रैच मिलेगा पूरा। 58 सीसी का ये सिलेंडर असेंबली है, जैसा कि आप देख सकते हैं।
चलिए और भी देखते हैं क्या है इस डब्बे में। एक पैकेट और भी हमको मिल जाता है, तो इसमें आपको मिल जाएगा सिलेंडर गास्केट। ये देखिए, ये है सिलेंडर गास्केट। जब आप सिलेंडर असेंबली को चेंज कर रहे हैं तो नया सिलेंडर गास्केट को लगाइएगा। ये देखिए और दो आपको गास्केट मिल जाता है, तो ये साइलेंसर गास्केट है जैसा कि आप देख सकते हैं। और आपको एक गास्केट मिलेगा, ये देखिए यह है इंसुलेटर गास्केट। दोस्तों पिस्टन में हम सबसे पहले पिस्टन लॉक को फिट कर लेंगे। तो ये देखिए हमारे पास है पिस्टन। पिस्टन में हम एक साइड से पिस्टन लॉक को लगा लेंगे। पिस्टन में पिस्टन लॉक लगाने के लिए आपको प्लास की मदद लेनी पड़ेगी। ये देखिए ये है प्लास। प्लास लेकर आप इस तरह से बहुत आसानी से लगा सकते हैं पिस्टन लॉक को। ये देखिए पिस्टन लॉक लग चुका है। पिस्टन लॉक लगाकर आप अच्छे से चेक कर लीजिए, पिस्टन लॉक जो है वो अच्छे से बैठा हुआ होना चाहिए पिस्टन में। पिस्टन लॉक को हमने एक साइड से लगा दिया है। अब मैं यहाँ पर रिंग लगा रहा हूँ। तो पिस्टन में रिंग लगाना बहुत ही आसान है। अभी मैं आपको दिखाऊंगा रिंग किस तरह से लगाना है। ये देखिए रिंग का जो कट मार्का है वो आप देख सकते हैं मैं किस तरह से लगाया हूँ। इसी तरह से आपको भी लगाना है। यहाँ पर आप ध्यान से देखिए मैं किस तरह से लगाया हूँ। यहाँ पर आप ध्यान से देखिए, जब भी आप पिस्टन सिलेंडर में फिट करेंगे तो रिंग जो है वो पूरा आप दाब कर रखेंगे, उसे पकड़ कर रखेंगे। जब तक सिलेंडर में रिंग घुस नहीं जाता तब तक आपको रिंग को नहीं छोड़ना है। अभी मैं पिस्टन लगा कर दिखाऊंगा सिलेंडर में किस तरह से लगाना है। तो दूसरा वाला रिंग भी यहाँ पर आप देख सकते हैं। दूसरा वाला रिंग को मैं अभी लगा रहा हूँ, लगाकर आपको दिखाऊंगा कैसे फिट करना है दूसरे वाले रिंग को भी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दूसरा वाला जो रिंग है वो मैंने फिट कर दिया है। तो सेकंड वाला जो रिंग है उसको भी आपको इसी तरह से लगाना है। ये देखिए जूम करके मैं आपको दिखा रहा हूँ, ध्यान से आप देखिए मैं किस तरह से रिंग को फिट किया हूँ। इसी तरह से आपको भी करना है। सिलेंडर में लगाते वक्त पिस्टन और पिस्टन रिंग, रिंग को आप इस तरह से प्रेस कर लीजिए। प्रेस करके और इसके बाद आप सिलेंडर को ऊपर से घुसाइएगा ऑयल लगाकर। ऑयल देकर आपको लगाना है। अगर आप ऑयल देकर नहीं लगाएंगे तो रिंग टूट जाएगा, पिस्टन भी डैमेज हो सकता है, पिस्टन टूट जाएगा। इसलिए आप ध्यान दीजिए, जब भी आप सिलेंडर को फिट कीजिए पिस्टन में, पिस्टन में ऑयल लगाना बहुत ही ज़रूरी है।
यहाँ पर आप
देख सकते हैं क्रैंक में ऑयल लगा रहा हूँ। क्रैंक में ऑयल लगाना बहुत ही ज़रूरी है। दोनों साइड से आप देख सकते हैं बैरिंग लगा हुआ रहता है क्रैंक में। दोनों बैरिंग में भी आप ऑयल को लगा दें अच्छे से। क्रैंक में जो बैरिंग लगा हुआ है उसमें आप ऑयल देकर लगाएंगे तो आपका मशीन जो है वो काफ़ी अच्छा वर्क करेगा, इसलिए आप ऑयल देकर लगाएं। दोनों साइड से देखिए बैरिंग लगा हुआ है, दोनों बैरिंग में आप ऑयल को अच्छे से लगा दीजिए। इसके बाद आप पिस्टन रिंग को फिट कीजिए। ये देखिए नीडल बैरिंग जो है, नीडल बैरिंग में भी ऑयल लगाना बहुत ही ज़रूरी है। नीडल बैरिंग में आपको इस तरह से ऑयल लगाना है। ऑयल लगाने के बाद आप क्रैंक में इस तरह से लगा दें जिस तरह से मैं लगा रहा हूँ। नीडल बैरिंग लगाने के बाद आपको दो राउंड रिंग मिलेगा। दोनों राउंड रिंग को आप साइड साइड से लगा लें। ये देखिए राउंड रिंग है, दोनों को साइड से आप इस तरह से लगा लीजिए। पिस्टन पिन में ऑयल लगाकर उसके बाद आपको पिस्टन में लगाना है। पिस्टन में लगाने के बाद आपको यहाँ पर फिट करना है। ये देखिए पिस्टन पिन में आप इस तरह से ऑयल लगा लीजिए ताकि पिस्टन पिन जो है वो आराम से लग जाए। पिस्टन में पहले आप इस तरह से पिस्टन पिन को लगा लीजिए। जब इतना आपका लग जाए उसके बाद आप नीडल बेयरिंग में लगाकर और आराम से पिन को अंदर कीजिए। दोस्तों पिस्टन पिन बहुत ही आसानी से पिस्टन के अंदर चला जाता है।
दोस्तों
अगर नहीं जा रहा है तो वापस से आप इसे निकालिए। निकालने के बाद इसमें ऑयल लगाइए। ऑयल लगाने के बाद आप वापस से लगाइए, लग पिस्टन में पिन जब लग जाए तो पिन को आप थोड़ा अंदर कर दें।
जाएगा।
अंदर करने के बाद आपको पिस्टन लॉक लगाना है। एक बार आप इस तरह से चेक कर ले दोनों वाशर लगा हुआ है ना, दोनों वाशर लगा हुआ होना चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि जब आप फिट करते हैं तो जो उसका वाशर होता है वो क्रैंक में गिर जाता है। एक सूखे कपड़े लेकर आप क्रैंक को इस तरह से ढककर और लॉक को लगाइए। कपड़े से ढककर अगर आप लॉक को इस तरह से लगा रहे हैं और लॉक आपका कहीं गिर जाता है या छटक जाता है तो इससे क्या होगा, आपका क्रैंक में लॉक नहीं जाएगा। ये देखिए लॉक लगाना भी बहुत इजी है। जैसा कि देखा आपने मैं किस तरह से लॉक को लगाया हूँ। लॉक लगाना बहुत ही इजी है। ये देखिए ये है सिलेंडर गास्केट। सिलेंडर गास्केट को आप इस तरह से लगा लीजिए। देखिए मैं किस तरह से लगा रहा हूँ सिलेंडर गास्केट को, इसी तरह से आपको भी लगाना है। सिलेंडर में मैं पहले इंसुलेटर को फिट करूंगा तो इंसुलेटर गास्केट है यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर मैं नया इंसुलेटर गास्केट को लगा रहा हूँ। दोस्तों हमारे YouTube channel best Kisan machine में से एक है। कभी कभी हमारी वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है क्योंकि मैं वीडियो और मशीन के कंटेंट पे कभी भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता, इसलिए वीडियो को एंड तक देखना जरूरी है।
इंसुलेटर
इंसुलेटर में पहले आप दो एलेंकी बोल्ट को फंसा लें। फंसाने के बाद आप दोनों को हाथों से इस तरह से टाइट करें। जब ये हाथों से टाइट हो जाए उसके बाद आप एलेंकी लेकर इसे फुल टाइट कीजिए। जब ये इंसुलेटर का बोल्ट जो है ये पूरी तरह से टाइट हो जाए इसके बाद आपको कार्बोरेटर ब्रैकेट को लगाना है। तो ये देखिए ये है कार्बोरेटर ब्रैकेट, जैसा कि आप देख सकते हैं यह है देखिए कार्बोरेटर ब्रैकेट। कार्बोरेटर ब्रैकेट में आप देख सकते हैं दो नट लगा हुआ है। अगर ये दोनों नट स्लिप रहेगा तो कार्बोरेटर का जो एलेंकी बोल्ट है वो टाइट नहीं होगा। कार्बोरेटर ब्रैकेट का नट जो है वो डैमेज है तो आपका जो कार्बोरेटर का बोल्ट है वो टाइट नहीं होगा। अगर वो फुल टाइट नहीं होगा तो आपकी मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम भी होगा, मशीन स्टार्ट नहीं होगा। या अगर आपका चेनसो मशीन स्टार्ट हो भी जाता है तो जैसे ही एक्सेलेटर को प्रेस करेंगे आपका मशीन बंद हो जाएगा। अभी मैंने कार्बोरेटर गास्केट को लगाया है। कार्बोरेटर गास्केट को भी आप चेक कर लीजिए, अगर फटा हुआ है तो आप उसे चेंज कीजिए। देखिए अब मैं एस्प्रेसर को फिट करने वाला हूं। तो ये देखिए यह है एस्प्रेसर। एस्प्रेसर को आप बहुत ही आसानी से फिट कर सकते हैं। दोस्तों अभी तक आपने Kisan Machine YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें, ऑल वाले ऑप्शन पे क्लिक करके नोटिफिकेशन ऑन कर ले ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों आप किस तरह से हमारा वीडियो देख रहे हैं नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए मैं कौन सा मशीन का रिपेयरिंग वीडियो बनाऊं। जिस वीडियो पे ज़्यादा लाइक और कमेंट करेंगे उसी मशीन का मैं रिपेयरिंग वीडियो बनाऊंगा। और किसान भाइयों क्या मैं आपसे पार्टनरशिप कर सकता हूँ? हर बार आपको रिक्वेस्ट करता हूँ कि वीडियो को लाइक जरूर किया कीजिए क्योंकि वीडियो बनाने में बड़ा समय लगता है आपके लिए। शेयर कीजिए उन लोगों को जिनके पास ये मशीन है, जिनके आसपास टेक्नीशियन नहीं है, देखिए जरा आसपास ना। और Kisan machine YouTube channel subscribe करवाइए उन सभी से जिनको इस वीडियो से फ़ायदा हो सकता है।
ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि दूसरे लोगों का ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। अगर उनके मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम आ रहा है तो इस वीडियो को देखने के बाद वो मशीन अपना रिपेयरिंग खुद से कर सकते हैं।
पिस्टन में और रिंग में आप अच्छे से ऑयल को लगा लें। इसके बाद आप सिलेंडर को लगाएं। पिस्टन में जो रिंग लगा हुआ है इस रिंग को आप अच्छे से पकड़कर अंदर कर लें। इसके बाद आप सिलेंडर को लगाएं। अगर आप सिलेंडर को अच्छे से फिट नहीं करेंगे और रिंग को सही से पकड़कर फिट नहीं करेंगे तो लगाते वक्त क्या होगा, आपका जो रिंग है वो टूट जाएगा। जैसा कि आपने देखा था सिलेंडर में मैंने ऑयल लगा लिया था, तो आप भी ऑयल सिलेंडर में लगा लीजिए। इसके बाद पिस्टन में फिट कीजिए। सिलेंडर पिस्टन में आप फिट कर रहे हैं, आराम से फिट कीजिए। अगर ये सिलेंडर अंदर नहीं जा रहा है तो वापस से आप इसे बाहर निकालिए और फिर से अंदर कीजिए, आराम से चला जाएगा।
ये देखिए सिलेंडर गास्केट जो है वो अच्छे से लगा हुआ नहीं है, तो आप इसे अच्छे से बैठा लें सिलेंडर गास्केट को। सिलेंडर को अच्छे से बैठाने के बाद अब आपको यहाँ पर क्या करना है, देखिए ऊपर की तरफ आपको एक ब्लैक पाइप मिलेगा, देख सकते हैं आप। इसे आप प्लास से लेकर लगाइए। कार्बोरेटर ब्रैकेट में आपको एक हॉल दिखेगा, इस हॉल में पाइप को डालकर बाहर निकालिए। पहले आप ब्रैकेट में डालिए, उसके बाद आपको एक गास्केट में डालना है, कार्बोरेटर गास्केट में। कार्बोरेटर गास्केट में भी आपको हॉल मिलेगा, हॉल से बाहर आप निकालिए इस पाइप को।
दोस्तों वीडियो बहुत लंबा हो जाता है तो इस वीडियो को हम यहाँ पर ही एंड करते हैं। अगर आप पार्ट थ्री वीडियो देखना चाहते हैं तो इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया हूँ, लिंक पे क्लिक करके आप पार्ट थ्री वीडियो देख सकते हैं। पार्ट थ्री वीडियो में मैं आपको मशीन स्टार्ट करके दिखाऊंगा कैसा वर्क कर रहा है हमारा मशीन। चेनसो रिपेयरिंग प्लेलिस्ट भी बना हुआ है, प्लेलिस्ट में क्लिक करके भी आप पार्ट थ्री वीडियो देख सकते हैं।